अजमेर लोकसभा उपचुनाव सचिन पायलट जीते तो अगले मुख्यमंत्री भी हो सकते हैं। लोकसभा उपचुनाव की बिचनी शुरू हो गई है बिसात। मुख्यमंत्री वसुंधरा राजे और कांग्रेस प्रदेश अध्यक्ष सचिन पायलट आ चुके हैं फुल फॉर्म में। अजमेर लोकसभा उपचुनाव से पहले कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष निश्चित तौर पर इस समय सबसे अधिक चिंता के दौर से गुजर रहे हैं। उनका राजनीतिक करियर पूरा दांव पर लगा है। इसके साथ ही यह भी सच है, अगर पायलट अजमेर से लोकसभा उपचुनाव लड़ते हैं और जीते तो राजस्थान में अगले साल होने वाले विधानसभा चुनाव के बाद मुख्यमंत्री बनने के सबसे प्रबल दावेदार हो जाएंगे। यानी अगर पायलट ये चुनाव जीतते हैं और विधानसभा चुनाव में कांग्रेस को बहुमत मिल जाता है तो उनके राजस्थान के मुख्यमंत्री बनने की राह खुल जाएगी। जो लोग ये कह रहे हैं कि पायलट चुनाव जीते तो केंद्र की राजनीति का रुख करना पड़ जाएगा, वो शायद ये नहीं समझ रहे कि यदि पायलट लड़े और जीते तो मुख्यमंत्री के दौड़ में सबसे आगे हो जाएंगे। सवाल ये भी बना हुआ है कि क्या सचिन पायलट अपने पिता राजेश पायलट के बनाए हुए इतिहास को दोहरा पाएंगे। स्वर्गीय राजेश पायलट ने भी एक बार दौसा सीट को छोड़कर भरतपुर से चुनाव लड़ा और हार गए। उस समय भी कांग्रेस का राजस्थान से सफाया हुआ था। इसके बाद राजेश पायलट लगातार दौसा से जीते। पिछली बार मोदी लहर में भी लगभग वैसा ही कुछ हुआ। सचिन पायलट को सांवरलाल जाट के सामने हार का मुंह देखना पड़ा। सचिन पायलट के लिए इतिहास दोहराने का समय है। सांवरलाल जाट के बेटे रामस्वरूप लांबा जाट समाज से है। उसके साथ ही एक नाम और चल रहा है, वह है भंवर सिंह पलाड़ा का। पलाड़ा राजपूत समाज से है। राजपूत समाज इस समय वसुंधरा सरकार से भारी नाराज चल रहा है। यह समाज भाजपा का बड़ा वोट बैंक है। वहीं रामस्वरूप लांबा के पिता का बड़ा नाम और उनके निधन के बाद की सहानुभूति महत्वपूर्ण रोल निभाएगी। सचिन पायलट एक ऐसा नाम है जो कांग्रेस के सबसे जिताऊ चेहरे के रूप में देखा जा रहा है। सचिन पायलट अजमेर से सांसद भी रह चुके हैं। खास बात यह है कि अजमेर से पांच बार सांसद रहे रासा सिंह रावत की विजयी भाजपा रथ को सचिन पायलट ने ही रोका था। पायलट अजमेर से जीतकर केंद्र में मंत्री बने। मोदी लहर में अजमेर की जनता ने पायलट को सांसद जाने से रोक दिया। उन चुनाव में कुल अड़सठ पॉइंट तिहत्तर प्रतिशत वोट गिरे थे। इनमें भाजपा को पचपन प्रतिशत और कांग्रेस को चालीस प्रतिशत वोट मिले थे। वो चुनाव भी जाट वर्सेस गुर्जर के बीच ही था। उस समय नरेंद्र मोदी की जबरदस्त लहर चल रही थी। ऐसी लहर में भी सचिन पायलट भाजपा से केवल पंद्रह प्रतिशत वोट से ही पीछे रहे। कांग्रेस से सचिन पायलट के अलावा रघु शर्मा और भूपेंद्र राठौड़ का भी नाम चल रहा है, लेकिन दोनों चेहरे सचिन पायलट के नाम के आगे विराट नहीं है। सचिन पायलट इस समय आगे कुआं और पीछे खाई वाले समय से गुजर रहे हैं। पायलट अगर चुनाव नहीं लड़ते तो माना जाएगा कि उन्हें हार का डर सता रहा है और यदि लड़कर हार जाते हैं तो उनके राजनीतिक करियर को बहुत बड़ा नुकसान होगा। अब इस दूसरे रूप से देखना जरूरी है, अगर सचिन पायलट चुनाव लड़ते हैं तो पूरी कांग्रेस में जबरदस्त संदेश आ जाएगा। पिछले चुनावों के बाद निराशा में आई कांग्रेस उत्साहित हो जाएगी। यदि पायलट भाजपा प्रत्याशी से जीत जाते हैं तो सचिन पायलट का कद और बड़ा हो जाएगा। वो राजस्थान के मुख्यमंत्री पद के अशोक गहलोत के बराबर के प्रमुख दावेदार हो जाएंगे। चूंकि प्रदेश कांग्रेस की कमान सचिन पायलट के हाथ में है, इसलिए अब सचिन पायलट को एक रणनीतिकार के तौर पर अपने आप को साबित करना होगा। गुर्जर, मुस्लिम, वाल्मीकि समाज और भाजपा से नाराज चल रहे राजपूतों का सही समीकरण बनाकर सचिन पायलट भाजपा की गाड़ी को पटरी से उतार सकते हैं। अजमेर लोकसभा उपचुनाव जितना कांग्रेस और सचिन पायलट के लिए महत्वपूर्ण हो गया है, उतना ही भाजपा और वसुंधरा राजे के लिए भी है। वसुंधरा राजे की प्रतिष्ठा और राजनीतिक करियर इस चुनाव से सीधा जुड़ा है।
केंद्र और राज्य में भाजपा की सरकार है। दोनों सरकार द्वारा विकास की गंगा बहाने का दावा किया जा रहा है, लेकिन ये बात साफ है कि लोकसभा के 2014 के चुनाव की तरह इस चुनाव से पहले मोदी जैसी कोई विराट लहर नजर नहीं आ रही है जो कांग्रेस को आंधी की तरह ले उड़े। इतना जरूर है कि मोदी और वसुंधरा सरकार ने विकास के नए आयाम स्थापित किए हैं। दोनों पार्टियों से ज्यादा लोगों को इस चुनाव का इंतजार नजर आ रहा है। यही कारण है कि हर गली, मोहल्ले और चाय की दुकानों पर लोकसभा उपचुनाव की चर्चा जोरों पर है। HORIZON HIND NEWS के लिए रजनीश रोहिल्ला की रिपोर्ट।